बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Asalm o alaikum students, आज हम पढ़ रहे हैं क्लास एट की exercise 1.4। उससे पहले हम देखेंगे square of natural number. When a number is multiplied by itself the product is known as the square of that number. और इसकी एग्जांपल्स में हम देखेंगे जैसे थ्री थ्री ज़ा नाइन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन एंड इलेवन इलेवन ज़ा one twenty one. Exercise 1.4 और इसका पहला सवाल जो हमारे पास है उसमें है find the square of the following numbers. तो पहला क्वेश्चन हमारे पास है इसमें seven, seven into seven is equals to forty nine, eleven and eleven into eleven is one twenty one. Next part thirteen, nineteen, nineteen into nineteen three sixty one and twenty five into twenty five six twenty five. Thirty seven square करेंगे तो वन थ्री सिक्स नाइन और सेवेंटी फाइव का करेंगे तो five thousand six hundred and twenty five. Establish pattern for the square of natural number. अगर हम पैटर्न से लिखना चाहें तो किस तरह से लिखेंगे? अब दो मेथड हैं, एक है नेचुरल नंबर का पैटर्न, ठीक है, जिसमें हमने तमाम natural numbers को लिखना है, उसके बाद उसी को रिपीट करना है। पहले वन से लेके फोर तक सबका सम करना है और फिर फोर से लेके वन तक का सम करना है। और oddnumbersqaurepattren में तो अगर आप टू का ले रहे हैं तो पहले टू ऑड नंबर लिखेंगे, थ्री का लेंगे तो पहले थ्री ऑड नंबर, इसी तरीके से आगे हम इसे कंटिन्यू करेंगे। अब हम देखते हैं question number two, write the summation pattern of the following square. अच्छा, आप इसको दोनों मेथड से कर सकते हैं, आप ऑड नंबर के मेथड से भी कर सकते हैं और नेचुरल नंबर के मेथड से भी कर सकते हैं। हमने इन तमाम क्वेश्चंस को दोनों मेथड के साथ लिखा है। अगर मेथड क्वेश्चन में मेंशन होगा तो आपने उसी से लिखना है, अदरवाइज़ आप दोनों मेथड से करेंगे तो सही होगा। ऊपर मैंने ऑड नंबर के मेथड से लिखा है और नीचे मैंने उनको उन्हीं के नेचुरल नंबर के मेथड से लिखा है, ठीक है। Question number seventeen, question number part three four का स्क्वायर लिया आपने, दोनों मेथड से हमने इसको लिखा है। ऊपर हमने लिखा है ऑड नंबर से और नीचे हमने लिखा है उनको नेचुरल नंबर के पैटर्न से। नंबर फोर पार्ट फाइव का स्क्वायर लिया है हमने, अगेन सेम मेथड हमने अप्लाई किया है। नंबर फाइव पार्ट में थ्री का स्क्वायर लिया है हमने और दोनों मेथड हमने यहाँ पर अप्लाई किए हैं। नंबर सिक्स पार्ट में एट का स्क्वायर लिया और इसमें भी हमने दोनों मेथड यूज़ किए हैं। आप बोर्ड में या पेपर में किसी भी एक मेथड से इसको सिंप्लीफाई करके आ सकते हैं।